अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है मेरे बहन भाइयों का? ठीक है, मैं भी ठीक हूँ, शुक्र है अल्लाह का। आप सुनाएँ, सब मेरे बहन भाई कैसे हैं? ठीक है, उम्मीद है मेरे सब बहन भाई ठीक होंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब बहन भाइयों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। तो वीडियो शुरू करती हूँ। तो मैं अभी चाय बनाने लगी हूँ। तो साथ मेरे हस्बैंड जो है वो जलेबी लेकर आए हैं, क्योंकि मेरे हस्बैंड के फ्रेंड आए हुए हैं तो उनके लिए मैं चाय बनाने लगी हूँ। तो अभी जो है जलेबी मैं प्लेट में निकालूँगी, साथ मैंने तेल गर्म होने के लिए रखा है और चाय भी बनाने के लिए रखी हुई है। ये देखिए इतनी गरम गरम जलेबी अभी इन्होंने फ़्रेश बना के दी है। तो जिन जिन मेरे बहन भाइयों को जलेबी पसंद है, समोसे पसंद हैं तो आ जाएं, हमारे साथ एंजॉय करें चाय, जलेबी और समोसे। और ये देखें मैंने समोसे जो है फ्राई होने के लिए तेल के अंदर डाल दिए। और ये समोसे जो है मैंने ख़ुद घर तैयार किए हुए थे, तो मैं गट्ठे तैयार करके समोसे घर तो फ्रिज के अंदर रख देती हूँ, तो जब ज़रूरत पड़े तो फिर निकाल के तो फ्राई कर लेती हूँ। ये देखिए जी समोसा का कलर चेंज हो रहा है। तो साथ ही मैं बताती हूँ, आज अभी चाय दे का फ़ारग होती है तो फिर मैं अब बताती हूँ आपको बाहर का मौसम। दो दिन तो बहुत ज़्यादा गर्मी थी, तो आज फिर जो है मौसम काफ़ी ज़्यादा जो है चेंज हो गया है। तो आप भी देखना बाहर का मौसम, क्योंकि आज फिर रात की जो है फिर ठंड हो गई है, तो इधर का मौसम का नहीं इतना पता चलता। तो ये देखें अब जो समोसे वो तैयार हो गया, तो मैं निकाल लेती हूँ प्लेट में। गरम गरम समोसे भी तैयार हो गए। ये देखें जी चिप्स मैंने फ्राई होने के लिए डाल दिए हैं। तो अभी जो है एक मिनट के बाद इन्हें मैं निकाल लूँगी, तो ये फ्राई हो जाएंगे। तो साथ चाय भी तैयार हो गई है, तो वो मैं कप के अंदर निकाल लेती हूँ। ये देखें जी गरम गरम जो है चाय वो तैयार हो गई है। ये देखें साथ जो है सारा मैंने तैयार करके रख दिया, चटनी मैंने साथ तैयार कर ली थी।
और ये देखें बाहर का मौसम। तो ऐसे पता चल रहा है जैसे अभी बस बारिश होगी। तो आज तो धूप निकली नहीं है। तो मैंने कपड़े धो के डाले थे। मैंने कहा कल अच्छी धूप थी तो आज भी धूप हो। सुबह जो है धूप थी तो मैंने कहा चलो कपड़े धो लेती हूँ। तो कपड़े धोए हैं तो फिर देखें धूप जो है नहीं निकली आज। वैसे भी मेरे घर जो है धूप बहुत कम लगती है। तकरीबन शाम को ही हमारे घर जो है धूप आती है। तो ये जो मैंने पहले धो के कपड़े रखे हुए थे तो वो काफ़ी ज़्यादा इस्त्री वाले थे, बच्चों के थे, अपने भी इस्त्री वाले। तो वो मैंने कहा चलें आज सारे वो इस्त्री कर लेती हूँ, जब तक वो सूखेंगे। तो इन सबको मैंने इस्त्री कर लिया। ये देखिए इतने ज़्यादा मेरे बच्चों की शर्टें थी तो अपने भी थे, तो सारे मैंने इस्त्री करके रख दिए। तो अगर मेरी आज की वीडियो आप मेरे बहन भाइयों को पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपनी दुआ में मुझे ज़रूर याद रखें। तो अल्लाह हाफिज़।